हेलो एवरीवन, आज है 19 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vakrangee के बारे में। देखिए 42 रुपीस के आसपास Vakrangee का जो शेयर है वो ट्रेड कर रहा है और हल्की सी तेजी आज जरूर Vakrangee में हमें देखने को मिली है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Vakrangee में अगर आप देखो तो पिछले कुछ दिनों में भैया आग की तरफ फूटा है ये शेयर, और बात करना बनता भी है कि इसके पीछे की वजह क्या है या फिर ये सिंपली एक मैनिपुलेशन हो रहा है। तो वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vakrangee का शेयर 42 रुपीज़ का है और एक महीने में 50% की तो तेजी दिखा चुका है ये। 27 रुपीज़ से एक झटके में 45 तक गया था ये। हालांकि उसके बाद दो दिन टूटा भी जरूर और 40 रुपए के करीब भी आया, लेकिन दोबारा भागना शुरू कर दिया पिछले दो दिनों से। तो देखा जाए तो बहुत बड़ा मूव है ये, और डेफिनेटली अगर इतना बड़ा मूव आया है तो कोई ना कोई वजह जरूर रही होगी। लेकिन सरप्राइजिंग ये है कि वजह कोई नहीं है। यहां पर अगर आप देखने की कोशिश करें तो Vakrangee से भी पूछा गया, ठीक है, कि यहां पर देखिए there is nothing cooking up in Vakrangee stock according to the company. Company ने खुद बताया है कि भैया ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। In with regards to increase in volume of companies securities, the Vakrangee has informed the BSE that there is no information announcement including impending announcement to be made by the company which in its opinion may have to bearing on price volume behavior. Company ने बताया है कि ऐसी कोई अनाउंसमेंट कंपनी की तरफ से नहीं करी गई है, ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन कंपनी की तरफ से नहीं दी गई है कि जिससे इतनी बड़ी तेजी आ सके। Hence we are unable to comment on significance increase. Company बोला कि भैया हमको नहीं पता है कि तेजी क्यों आ रही है। In the volume of the company security across exchanges in in recent past and management of the company there is no way connected with any such price volume movement. Company ने कहा कि देखो भैया हमको नहीं पता कि क्यों तेजी आई है, ऐसा कुछ भी हमारी तरफ से कोई ऐसी खबर भी नहीं है, तो हमारा कोई कनेक्शन इससे है नहीं। Further we would like to reiterate that as in past the company would continue to inform exchanging of any price sensitive information. ये भी बताया कि देखो अगर ऐसा कुछ भी होगा तो कंपनी जो है वो एक्सचेंजेस को इन्फॉर्म करेंगी और जो चीज़ें होगी उसको पब्लिक में लेकर आएगी, लेकिन ऐसा कुछ है ही नहीं कि जिससे शेयर प्राइस में इतनी बड़ी तेजी आई। ये सिंपली भैया वॉल्यूम का गेम यहाँ पर चला है। और जाहिर सी बात है जब भी ऐसा गेम होता है संभलने की जरूरत होती है। यहाँ पर अगर आप देखो ऐसे गेम पहले भी हुए थे, टूट के बिखरा, तेजी आई, टूट के बिखरा, तेजी आई।
टूटेगा जरूर, थोड़ा बहुत और भाग जाएगा लेकिन वापस टूटेगा जरूर। जहां तक मुझे लगता है कि जो पैंतालीस रुपए का जो रेंज है ना वो हमेशा एक रेजिस्टेंस की तरह यहां पर काम किया है। इससे पहले भी शेयर पैंतालीस तक गया, टूट के बिखर गया था, चौंतीस तक आया था, वापस पैंतालीस तक गया था, ये टूट के बिखर गया था और उनतीस तक आया था, वापस तेजी दिखाई, टूट के बिखर गया था, तेईस रुपए तक गया था, बाद में दोबारा बड़ी रफ्तार आई। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब शेयर तीस रुपए के नीचे था, कई सारे मेरे वीडियोस भी थे कि देखो खरीदारी के मौके बन रहे हैं या बन सकते हैं, क्योंकि ऐसा मूवमेंट यहाँ पर पहले भी देखने को मिला है, आगे भी देखने को मिल सकता है, लेकिन मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं यही कहूंगा कि पैंतालीस से पचास का रेंज प्रॉफिट लो और भाग जाओ, तीस रुपए के नीचे का रेंज हाँ तब वहां पर आप थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, रिस्क ले सकते हो। Vakrangee स्मॉल कैप शेयर है, चार हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम्स एक करोड़ से भी ज़्यादा के हैं। और देखा जाए तो Vakrangee में लास्ट क्वार्टर के जो रिजल्ट्स थे वो काफ़ी ख़राब मैं कहूँगा, क्योंकि साढ़े चार करोड़ का ही इनको मुनाफा हुआ था, जो पहले इससे पहले के क्वार्टर में तीस करोड़ था और पिछले साल के जून क्वार्टर में तेईस करोड़ था। तो पचासी परसेंट तक की गिरावट इनके प्रॉफिट्स में हमें देखने को मिली है। और जो इनके रेवेन्यू रहे हैं वो दो सौ छब्बीस करोड़ के रहे जून क्वार्टर में, जो कि बेहतरीन है, क्योंकि इससे पहले के क्वार्टर में दो सौ आठ करोड़ थे और पिछले साल में एक सौ पचपन करोड़ के आसपास था। इनके रेवेन्यू में बढ़ोतरी हो रही है लेकिन प्रॉफिट में नहीं हो रही है। और अगेन मैं कह दूं कि इनके जो नेक्स्ट क्वार्टर के जो रिजल्ट्स होंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि नेक्स्ट क्वार्टर में इनका जो प्रॉफिट है ये बढ़ना ज़रूरी है। अगर वापस से गिरावट आई तो हम ये मान के चलेंगे कि भैया लगातार ये नीचे की तरफ टूट रहा है, इनके जो प्राइस, इनके जो प्रॉफिट्स है वो घटते जा रहे हैं। और अगर गलती से भी लॉस दिखा दिया तब तो भैया मान लो कि ये एकदम से टूटेगा, ठीक है। लेकिन अगर प्रॉफिट दिखा देगा तो डेफिनेटली इस तरीके की आप जो मूव है आप एक्सपेक्ट भी कर सकते हो Vakrangee में। फोर्टी टू पॉइंट सिक्सटी परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, एट पॉइंट ट्वेंटी फाइव एफ आई के पास है, zero point zero five mutual fund, six point thirty two percent insurance company के पास है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है और एल आई सी के पास सिक्स पॉइंट ट्वेंटी टू परसेंट की होल्डिंग भी देखने को मिल रही है। Vakrangee को लेकर अगर हम देखें तो बेचने की सलाह कोई भी नहीं दे रहा है, बल्कि मैं दूंगा यहाँ पर, ठीक है, कोई नहीं दे रहा है, मैं दूंगा। मुझे लगता है कि पैंतालीस से पचास का जो रेंज होगा वहां पर प्रॉफिट लेकर निकलने वाले मौके जरूर बनेंगे, क्योंकि ये जो तेजी बनी है उसका कोई रीजन नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कंपनी ने कोई बड़ी अनाउंसमेंट करी हो, ऐसा नहीं कि कोई बड़ा काम काज हो गया हो यहाँ पर, ऐसा कोई रीजन नहीं है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आप कह सकते हो कि वॉल्यूम का खेल हुआ है यहाँ पर। इतना ही नहीं, Vakrangee में अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो इनके जो रेवेन्यू है ये लगातार टूट रहे थे, ठीक है। छह हज़ार पाँच सौ करोड़ के रेवेन्यू टूटकर तीन सौ चौदह करोड़ पर आ गए, लेकिन दो हज़ार बाईस में सात सौ पचहत्तर से सात सौ अस्सी करोड़ रहे ज़रूर, तेज़ी ज़रूर आई और अभी ये और बढ़ेगा क्योंकि पहले क्वार्टर में ही दो सौ छब्बीस करोड़ का इनका रेवेन्यू है, एवरेज भी देखें तो नौ सौ करोड़ के आसपास की बनती है। तो कहीं ना कहीं ये अच्छी बात है, लेकिन हाँ कंपनी को ये कहीं ना कहीं इस रेवेन्यू को भी मेंटेन करना पड़ेगा। लेकिन प्रॉब्लम रेवेन्यू नहीं है, प्रॉब्लम इनके प्रॉफिट्स है।
भले ही कंपनी के रेवेन्यू टूट रहे थे, लेकिन कंपनी के प्रॉफिट थे 70 करोड़, 60 करोड़, 110 करोड़, लेकिन इस बार के पहले क्वार्टर में सिर्फ 4.5 करोड़ का ही इनको मुनाफा हुआ है। एवरेज भी अगर हम निकालते हैं तो मुश्किल से 18 से 19 करोड़ की एवरेज बनती है, जो कि कम है, कम है ये। और कंपनी के नेक्स्ट क्वार्टर काफ़ी ज़्यादा अहम होने वाले हैं, तो मैं यही कहूँगा कि भैया नेक्स्ट क्वार्टर का इंतज़ार करना चाहिए। और जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मेरे हिसाब से अभी मौके नहीं है, अभी ये ऊपर चढ़ चुका है और अभी ये महंगा भी हो चुका है। 39 का इसका पी है, सेक्टर पी 24 का है, महंगा ज़रूर है। कोई भी एनालिस्ट अभी यहाँ पर अपनी कमेंट्री नहीं दे रहा है। अकॉर्डिंग टू टिकर टैप खरीदारी के मौके हैं, क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, मेरे हिसाब से अभी मौके नहीं बन रहे हैं। होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करने जाए तो हाँ, अच्छी खासी होल्डिंग प्रमोटर के पास भी है, म्यूचुअल फंड के पास थोड़ी सी होल्डिंग जरूर है, लेकिन डोमेस्टिक और एफआईएस के पास अच्छी होल्डिंग है। 6.32% डोमेस्टिक के पास है, 8.25 एफआईएस के पास है। रिटेल्स और अदर्स की मिलाकर 42.78% की होल्डिंग है। रिटेल इन्वेस्टर के पास 18.19% के आसपास की होल्डिंग है। देखो Vakrangee को लेकर मैं अभी के लिए इतना ही कहूंगा कि जिस प्राइस पे अभी ट्रेड कर रहा है वो काफ़ी महंगा है और वहां पर रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड काफ़ी कम है। और हमेशा जब भी ये 45 के रेंज में गया है हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, और यही वजह है कि अभी मैं बाइंग करने की सलाह कतई नहीं दूंगा, बल्कि मैं मानता हूं कि शायद प्रॉफिट बुकिंग के मौके थोड़े से ऊपर अगर जाता है तो बनते हुए नजर आ सकते हैं। तो फ्रेश बाइंग का जहां तक मौका नजर आता है, मुझे लगता है कि 30 रुपए के नीचे की रेंज का इंतजार करना चाहिए। और तो और याद रखिए कि अगले क्वार्टर के जो रिजल्ट्स होंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे शेयर प्राइस को आने वाले दिनों में और ऊपर या फिर नीचे ले जाने के लिए। तो अगेन उस क्वार्टरली रिजल्ट्स पर भी नज़र होनी चाहिए। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vakrangee के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.